राम शीरा राम शीरा राम जे जे राम राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए समसे बना राम का ना जो सु मेरे बोपाद हो जाए उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भए ब्रम्ह समाना महर्शी वालमी की जो अपनी प्रारम्धिक जीवन में कठोर नास्तिक हुआ करते थे किसी ने उन्हें मरा मरा कहने की आदत लगा दी मरा का उल्टा राम होता है और राम नाम की जाब का असर ये हुआ कि वालमी की तीनों लोकों के प्रसिद विद्वान महर्शी वालमी की बने और पूरी दुनिया जानती है कि प्रभु श्री राम की जीवनी राम चरित मानस की रचना उन्हों नहीं की उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भए ब्रम्ह समाना उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भए ब्रम्ह समाना उनके पाप तमाम परमपद अंत में पाए नाम से बना राम का नाम जो सु मेरे वो पार हो जाए सु मेरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा सु मेरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा वीर हनुमान जिने भक्त शिरोमनी हनुमान कहा जाता है उनकी तुलना ऐसे भक्तों में की जाती है जिनके वश में उनके भगवान भी रहते हैं ये सारा कमाल तो प्रभुष राम का है जो ऐसे तयालू है कि उनका नाम जो भी सच्चे हरदय से पुकारता है प्रभुष राम हर पल उसके समीप रहते हैं और इसलिए रामायन में भी कहा लिया है सुमिरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा है उनके दिल में बसे शीराम वो सीना ठाड दिख लाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे बोपार हो जाए गोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम कुपार है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रभुशिर राम भगवान विश्नु के अवतार हैं मगर उनके जन्म से संबंदित एक बड़ी ही रोचक कहानी है राजा दश्रत जब पुत्र की प्राप्ति के लिए पुत्र का मेश्ठी यक्य करा रहे थे तब अगनी देव हाथ में खील लेकर प्रकट हुए और माता कहकई माता कौशल्या और माता सुमित्रा को दिये तब जाकर माता कौशल्या ने भगवान विश्नु को जन्म दिया कोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम को पाई अवद में जनम लिये शी राम जो पावन धाम कहलाए राम से बना राम का नाम जो सु मेरे भोपार हो जाए पाप और पापी से हारे धरती से जब संत पकारे त्रेता युग में एक वक्त था जब सारी रिशी महर्शी राक्षसों के अप्याचार से परिशान रहा करते थे रिशीयों के हर पुनीत कारी में बाधा डाल दिया करते थे रिशीयों की पुगार सुनके भगवान विश्णू प्रभु शिर्राम के रूप में धरती पर आए तथा भक्त और धर्म की रक्षा के लिए सारे राक्षसों का वद्ध किया और फिर रिशीगन खुशी खुशी अपनी कुटिया में रहने लगे पाप और पापी से हारे धरती से जब संत पुकारे राम की ये असुरों का संहार धरम द्वज आके लहराए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे बोपार हो जाए जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम रामायन के रचैता महा कभी तुलसी दास जी जिनका जब जनम हुआ था तो उनकी मुँ से पहला शब्द जो निकला था वो राम था तब लोगों ने उनका नाम राम बोला रखा था बड़े बड़े ज्यानियों ने ये अनमान पहले ही लगा लिया था ये बच्चा बड़ा होकर बहुत बड़ा वित्वान बनेगा और ठीक वैसा ही हुआ मारशी तुलसी दास को कौन नहीं जाता जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला पड़ां का नाम अन्त में दरश दिये श्री राम रामायन उनसे लिखवाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे भोपार हो जाए राम नाम पथर तैराए सागर पे से तू बंधवाए राम राम पथर तैराए सागर पे से तू बंधवाए लंगा पर चड़ाई करने के लिए जब समुद्र पर फुल बनाया जा रहा था तब नलनिल जिस पथर पर राम लिख दे रहे थे वो पथर तैर जा रहा था प्रभुष राम ने भी एक पथर पर राम लिखकर उसको जैसे ही फैका वो पथर दूब गया हैरान होकर प्रभुष राम ने नलनिल से पूछा कि ऐसा क्यों हुआ तब नलनिल ने बड़ी ही गंभीर बात प्रभुष राम को बताई कि भगवन आप जिसे छोड़ दे उसे डूबने से भला कौन बचा सकता है राम नाम पथर तैराए सागर पे से तू बंधवाए शिला पे लिख दिया श्री राम वो पथर दूब ना पाए राम से बना राम का नाम जो सु मीरे वो पाद हो जाए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभु राम जी आए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभु राम जी आए आज इनसान जात पात के चकर में इनसान से ही नफरत करने लगा है मगर हम जिनकी पूजा करते हैं वो प्रभु राम एक भीलिनी के हाथ का जूठा बेर खाये थे उसी जूठे बेर को लक्षमण जी ने खाने से इनकार कर दिया था फिर उसी बेर का उप्योग लक्षमण जी की जान को बचाने के लिए किया गया था मर्यादा पुर्शोत्म भगवान राम का ये गुण जिसका हम सब को पालं करना चाहिए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभुराम जी आए भगत के वश में हुए भगवान वो जूठे बेर भी खाये ग्राम से बना राम का ना जो सु मेरे बोपाल हो जाए क्या मैंसी बना ना मिला ना जो सु मेरे भौपार हो जाए